अकोला शहर के पातुर रोड स्थित गंगानगर परिसर के पश्चिमी छोर पर शनिवार 23 दिसंबर से दीनी तबलीगी इज्तिमा का आगाज होने जा रहा है। तीन दिवसीय इस इज्तिमा में सुबह एवं दोपहर और शाम के अलावा रात तक बयान का दौर रहेगा। लगभग एक महीने से ज्यादा चल रही इज्तिमा की तैयारियां अंतिम चरण पर पहुंच गई हैं। इस इज्तिमा में अमरावती विभाग के पांचों जिलों में शामिल अकोला सहित अमरावती, वाशिम, बुल्ढाना और यवतमाल जिले से पचास हजार से अधिक मुस्लिमों के शामिल होने की संभावना स्थानीय जिम्मेदारों ने जताई है। स्थानीय गंगानगर के पश्चिमी छोर पर लगभग 160 एकड़ जमीन पर इज्तिमागाह का भव्य मंडप 405 बाय 600 वर्ग मीटर रकबे में बनाया गया है, जहां पचास हजार से अधिक लोग एक साथ बैठने के अलावा नमाज तथा अन्य इबादत एक साथ अदा कर सकते हैं। भव्य मंडप की उत्तरी एवं दक्षिण दिशा में 200-200 शौचालय एवं स्नान गृह बनाए गए हैं। साथ ही तीन दिशाओं में बनाए गए 1200 वजू खानों पर एक साथ लगभग मुस्लिम वजू बना सकते हैं। इज्तिमा गाह से दूरी पर भव्य पार्किंग की व्यवस्था की गई है ताकि मूर्तिजापुर, पातुर, बालापुर और अकोट की दिशा से शहर में दाखिल होने वाले मुस्लिमों को उनके वाहनों को खड़ा करने तथा वापसी में लौटते समय दिक्कत न हो। इज्तिमा के दौरान हर प्रकार की सेवाओं एवं सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए मोहल्लावार कमेटियां भी बनाई गई है, जिन्हें विविध काम एवं जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। कुल मिलाकर शनिवार से सोमवार को सुबह तक आयोजित इस इज्तिमा को कामयाब करने के लिए जिले के सभी नागरिक अपना योगदान करने में कोई कसर नहीं छोड़ रहे हैं। बताया गया है कि तीन दिवसीय दीनी तबलीगी इज्तिमा की बाकायदा शुरुआत शनिवार से होगी, लेकिन उससे पहले शुक्रवार 22 दिसंबर को दोपहर में जुमा की सामूहिक नमाज अदा की जाएगी। जुमा की सामूहिक नमाज में भी सैकड़ों मुस्लिमों के शामिल होने की संभावना जताई गई है। बताया गया है कि इस इज्तिमा में दिल्ली के हजरत निजामुद्दीन की दरगाह मार्ग पर स्थित तबलीगी जमात के जिम्मेदारों के शामिल होने की संभावना है। लगभग पाँच सदस्यीय जिम्मेदारों का काफिला इज्तिमा में आने वाला है, जिसे ध्यान में रखते हुए विशेष व्यवस्था भी की गई है। बताया गया है कि इज्तिमा गाह परिसर में भोजन के 10 जोन तैयार किए गए हैं, जहां दोपहर एवं रात्रि भोजन अल्प दरों में मुहैया रहेगा। इसके अलावा इज्तिमा गाह परिसर में 25 स्टॉल प्याऊ और नाश्ते के 18 स्टॉल रहेंगे, जहां सुबह के समय सभी को चाय एवं नाश्ता निःशुल्क वितरित किया जाएगा। बताया गया है कि तीन दिवसीय इज्तिमा का समापन सामूहिक दुआ से होगा। इज्तिमा के आखिरी दिन सोमवार 25 दिसंबर को सुबह 10 बजे सामूहिक दुआ होगी। दुआ के बाद अन्य जिलों से आए मुस्लिमों की रवानगी की शुरुआत होगी। INBCN NEWS के लिए अकोला से असगर खान की रिपोर्ट।